राजकोट सेर नस्यों और जिल्ला युद कॉंग्रेस द्वारा अब जिल्ला कलेक्टर जी को एक आउदन पत्र सुपरित किया गया है इसलिए आउदन पत्र सुपरित किया गया है कि सवराश इंवर्शिटी में 10 से 12 करोड का जो स्विंग कुल का कॉंट्राक है उसमें ब्रश्टाचार की बुवारा रही है युद कॉंग्रेस और नस्यों को कहीं जिसको कॉंट्राक्ट दिया गया है विजोगाई के बागिदार है और पुरे राजकोट की जंता उसको पहचानती है कई ना कई उसमें CMB पिछले दर्वाजे से ब्रश्टाचार में सामिल एक सा मेरा युद और LSUI के माधियम से अक्सेप है और सोरास इनिवर्शिटी के वाइस सांस लग भी इस ब्रश्टाचार में मिले हुए है तो कही ना कही इस मुरूम में कलेक्टर जी से हमने बोला है कि इसके उपर एक कमिटी बने आए जाए और जो सत्य हक्कित है उसको बाल लाया जाए दूसरी बार है गुज़ात में जो भी फीज विदेक गवर्मेंट ने पास किया है भारतिय जंता पाइटी ने लेकिन उसका फोलो कही गुज़ात में नहीं हो रहा है तो कही ना कही लोगों को एक लोलिपोप देखे इलक्षन के समय लोगों को पहुक बनाने की बारतिय जंता पाइटी की एक साल है कई ना कई सिक्सर्ण के जो मापिया है गुजरात के वह बारतिय जन्ता पालिटी के सासतों के साथ मिले हुए है इसलिए मिले हुए हमें बता रहा है वीडिया के माधियम से जो मिले हुए नहीं होते हैं तो सरकार का परिपत्र है उसके पालन करते हैं उसकी हिसाब सभी फीज लेते लेकिन उसके इसाब से कई भी राज़कोट में फीज नहीं ले जा रही है और बारतिय जन्ता पाइटी के जो लोग है उसने बेल दिया होगा कि हमें पार्टी बन के लिए इतने पेसे दो अमेरे परिपत्र के पालन करने की आपको जरूरत में ह लिए परिपत्र किया गया है लोगों को बनाने के लिए तो एसी मुरूम अभी गुजरात में चल रही है उसका विरोध विरोध पक्स के हिसाब से नस्यों और यूद को अंग्रेस चला रही है पूरे गुजरात में हम लोग इस प्रस्टन को लेके पूरे लोगों को जो उ जगर करने के लिए यूद कोंग्रेस और नस्यों पूरे गुजरात में घुमे